हे हेलो जोहार एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं मस्त और उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत मस्त होंगे। तो गाइस चलो चलते हैं हॉस्टल, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा छुट्टी मना ली है और अभी काम करना पड़ेगा गाइस। हाँ, और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी माता जी जो है मेरी सासू माँ को हमारा पुराना एल्बम दिखा रही है। और गाइस इस फोटो में मेरे बाबा इतने ज़्यादा स्मार्ट लग रहे हैं कि मैं क्या बोलूँ। उनकी दाढ़ी गाइस, आप अगर सैलून मतलब हाँ सैलून में जाके आप उनकी दाढ़ी को किसी भी शेप में डालो है ना, जो लड़के लोग आजकल जैसे जॉ लाइन कट वट करते हैं, या अगर मेरे बाबा के दाढ़ी के साथ ऐसा एक्सपेरिमेंट हो ना, बहुत ही ज़्यादा सेक्सी लगेंगे। तो खैर वो सब छोड़िए गाइज़, कमेंट्स करके बताओ, ठीक है। अगर आप लोगों को मेरे पुराने एल्बम्स देखने हैं, मेरे बचपन की फ़ोटोज़ देखने हैं, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो कमेंट करो, मैं ज़रूर नेक्स्ट वीडियोज़ में अगर मेरे को टाइम मिलेगा तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी, ठीक है। और गाइज़ अभी हम लोग निकलने वाले थे, बट मेरी सासू माँ जो है वो एल्बम देखने में इतनी ज़्यादा बिजी थी। एक और एल्बम गाइज़ हमने स्टार्ट कर दी है, मतलब दिखाना शुरू कर दिया कि हाँ भाई ये है वो है। और गाइज़ ये मेरे स्कूल के टाइम का है, है ना, ये स्कूल के टाइम का है, जब इस इस फोटो में मैं नहीं थी, मैं कहीं पता नहीं मैं क्या कर रही थी, कुछ बदमाशी कर रही थी, कहीं खेलने वेलने चली गई थी इस फोटो सेशन के टाइम पे। तो मेरी मैं इस फोटो में नहीं हूँ, बाकी मेरे माँ बाबा दोनों हैं। मेरी माँ वहाँ पर खाना बनाती थी, मेरे बाबा उस स्कूल के अध्यक्ष थे, तो इसीलिए वो दोनों हैं। तो गाइज़ बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ है। और गाइज़ ये फ़ोटो देखो मैं कितनी प्यारी लग रही हूँ उस टाइम पे। गाइज़ मैं गुगलू मुगलू थी, बट अभी फुगलू हो गई हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख लो मैं छोटी सी थी यार। अगर आप लोगों को ऐसी और इंटरेस्टिंग मतलब एल्बम देखने हैं तो बताओ ज़रूर, ठीक है। और गाइज़ यहाँ पे देख सकते हो मैं मेरी सासू माँ हम दोनों ट्विनिंग कर रहे थे। आ, उन्होंने भी वो साड़ी पहनी है, मतलब हाँ सेम कलर की हम दोनों ने साड़ी पहनी है, तो बस वही चीज़ है। और गाइज़ एल्बम अगर देखना है तो कमेंट्स करो यार। और गाइज़ तो मन तो बिल्कुल नहीं है पर जाना पड़ेगा। और गाइज़ मेरा भाई यहाँ पे रेडी हो गया। गाइज़ मेरा रूम में अपने कमरे को बहुत ज़्यादा मिस करने वाली हूँ, क्योंकि गाइज़ अपना कमरा तो यार अपना कमरा ही होता है और इससे ज़्यादा सुकून की नींद मुझे कहीं नहीं आती। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी माता जी खाना वाना खा के रेडी हो गई है और हमें विदाई देने के लिए भी रेडी हो गई है। और गाइज़ यहाँ पे हमारे कबूतर ने हमारी स्कूटी पे पॉटी कर दी थी, तो बस मम्मा वही धो रही है। और गाइज़ वहाँ से निकलते सीधे हम चढ़ गए बस में। यहाँ पे मेरी सासू माँ, सीट बहुत ही छोटी सी थी, हम दोनों उसी में एडजस्ट होके आ रहे थे। और मेरी सासू माँ बहुत क्यूट है गाइज़, वो मेरे से झोला छीन रही थी कि तुम्हें तुम कंफर्टेबली बैठो, बट मैं बोल रही थी कोई बात नहीं अम्मा, मैं ठीक हूँ, आप आराम से बैठ जाओ। फिर गाइज़ मेरी सासू माँ को सीट मिल गई थी, वो बैठ गई थी आराम से, बट मैं थोड़ा सा you know लटक झटक करके आ रही थी। गाइज़ उसके बाद हम घर पहुँच गए, हमने ली थोड़ी सी पकौड़ी, क्योंकि हमें अगर हम घर जाएँ और कुछ खाने का ना लेके जाएँ तो हमारे बच्चे जो है वो हमारा जीना हराम कर देंगे गाइज़। और हम यहाँ पे हमारा बस स्टॉप था गाइज़, यहाँ पे हम लोग उतर गए थे, ठीक है, कुमड़ा सोल बोलते हैं गाइज़। वहाँ से फिर हम थोड़ी देर हम लोग थोड़ी देर पैदल पैदल चल रहे थे, क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है वो लेने नहीं आए थे, तो फिर हम दोनों परेशान थे। तो भाई वही मैं पूछ रही थी सासू माँ को कि क्या आप कभी पैदल यहाँ से गए हो? तो मेरी सासू माँ बोली कि हाँ मैं गई हूँ, हमारे टाइम पे स्कूटी बाइक वगैरह कुछ नहीं था तो मैं ऐसे जाती थी। और गाइज़ हम लोग घर पहुँच भी गए। यहाँ पे आप देख सकते हो खराई की मतलब कम काम का स्टार्ट हो गया है। और यहाँ पे मैं जो लाई थी वो पकौड़ी थोड़ा सा खा रही थी, क्योंकि पता नहीं यार मैं कुछ भी होता है मेरे को देते हैं घर वाले खाने के लिए। तो गाइज़ ठीक है, आज का वीडियो यही, होप आप सबको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।